तो पहला अपना क्वेश्चन आता है कि हमें ये जो प्लांटेशन है उसको मेंटेनेंस की ज़रूरत क्या है, हमें ऐसा इसका इम्पोर्टेंस क्या है। अगर हम इम्पोर्टेंस की बात की जाए तो जैसे हम वन महोत्सव के टाइम पर हम हर साल जुलाई के टाइम पर प्लांटेशन कर देते हैं। अगर हम इसकी ज़रूरत ना समझें तो इस हिसाब से तो आजकल हमारे यहाँ पूरा इंडिया में 90% एरिया फॉरेस्ट होना चाहिए, क्योंकि हम हर साल इतनी प्लांटेशन करते हैं लेकिन फिर भी वो बचती नहीं है। अगर इसके उदाहरण एग्जाम्पल की बात की जाए तो एमपी गवर्नमेंट ने जो नर्मदा रिवर है, नर्मदा रिवर के दोनों साइड जो प्लांटेशन वर्क किया था, जिससे उन्होंने एक टाइप से रिवर के दोनों साइड ग्रीन कॉरिडोर यानी कि प्लांटेशन का कॉरिडोर बनाने का प्रोजेक्ट किया। लेकिन उस प्रोजेक्ट की जो धज्जियां उड़ी वो क्या हुआ कि प्लांटेशन तो कर दी, पूरा का पूरा टारगेट आ गया, डिस्ट्रिक्ट और जो नीचे एसडीएम है उस लेवल तक टारगेट आ गए, सभी ने प्लांटेशन कर दिया, फोटो खींच दी, वो मुख्यमंत्री को भेज दिया, लेकिन उसका जो मेंटेनेंस है वो प्रॉपरली नहीं किया। तो उसका रिजल्ट ये हुआ कि इन्होंने 100 पेड़ लगा दिए, 100 में से 99% गायब हो गए। कुछ जानवरों ने खा लिए, किसी को कोई बकरी खा गई, कोई डेथ कर गया, कोई सूख गया। तो इस टाइप से उसकी जो है अगर प्रॉपर केयर नहीं करोगे तो प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाते हैं बहुत ज़्यादा। तो इसलिए यहाँ पर अपना जो है कि जो हमने पिछले चैप्टर में जो प्लांटेशन वर्क किया था उसको हमें कहीं ना कहीं उसको मेंटेन करना पड़ता है। अब ऐसा मेंटेनेंस क्यों ज़रूरी है, तो यहाँ पर ये बहुत सारे कैरेक्टर लिखे हुए हैं कि हुआ क्या कि जैसे जहाँ हम प्लांटेशन कर गए वहाँ की सॉइल बहुत घटिया थी, तो इसका रिजल्ट क्या होगा कि सपोज हमने प्लांटेशन कर दी, सॉइल घटिया थी, सॉइल ने उसे सपोर्ट नहीं किया, प्लांटेशन की डेथ हो गई। अगर वहाँ पर 100 प्लांट लगाए थे, अगर वहाँ पर 20 प्लांट की डेथ हो गई तो 20 की जो जगह खाली हो गई उसको हमें भरना पड़ेगा, तो हम दूसरे प्लांटेशन वहाँ लगा देंगे। इसे हम बोल सकते हैं फिलिंग बोल देते हैं। दूसरा, कई बार इंसेक्ट पेस्ट हैं वो भी अटैक कर देते हैं। अगर वहाँ घास फूस है, वीड है, वो अगर हद से ज़्यादा ग्रोथ कर गई तो वो क्या कंपटीशन में से हरा देगी, तो हमें वीडिंग करनी पड़ती है, क्लीनिंग करनी पड़ती है। ये जहाँ पर भी प्लांटेशन वर्क किया उसको सराउंडिंग से हमें उसको प्रोटेक्शन देना पड़ता है, मतलब जो खाई है, ट्रेंच है, वो बनानी पड़ती है, जिस वजह से वहाँ पर कोई वाइल्ड एनिमल डैमेज ना पहुँचाए उसे। तो इस टाइप के बहुत सारे फैक्टर हैं जो अपन चार फैक्टर पढ़ते हैं, क्लाइमेटिक, एडेफिक, टोपोग्राफिक और बायोटिक। उन्हीं फैक्टर से रिलेटेड चीज़ है जिनको हमें मेंटेन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, जिससे हमारी प्लांटेशन जो है वो बची रहे। अब यहाँ पर वही है, सॉल्यूशंस है कि हम एक्चुअल में कैसे करते हैं कि जैसे अगर कहीं ड्राउट एरिया है, सूखे वाले एरिया है, वहाँ हम पानी वगैरह दे देंगे। अगर कोई प्लांट है जो सपोर्ट नहीं, खड़ा नहीं हो पा रहा है, तो हम उसके बगल में एक डंडा लगा देते हैं और उसे उससे बांध देते हैं, स्टॉकिंग बोलते हैं इसे। तो ये जो टर्म है इन्हें हम धीरे धीरे करके एक एक करके हम पढ़ेंगे कि प्लांट को मेंटेनेंस कैसे करना होता है। तो शुरुआत हम करेंगे यहाँ वीडिंग से।
वीडिंग का मतलब क्या हुआ, वहाँ पर अक्सर जहाँ प्लांटेशन करके आ जाते हैं वहाँ बीच बीच में बहुत सारे जो जगह है वो खाली होती है और वहाँ पर ग्रास उगाती है। अगर ग्रास को रिमूव नहीं किया तो ग्रास एक टाइप से न्यूट्रिएंट का बहुत बड़ा कंपटीशन पैदा कर देता है अपनी प्लांटेशन के लिए, न्यूट्रिएंट और वाटर के लिए। तो हमें यहाँ पर जो ग्रासेस है उसे रिमूव करना ही होता है, जिससे हमारी जो स्पीसीज है वो कंपटीशन में हार ना जाए। तो इसलिए अब ये वीडिंग कर दी हमने। वीड मतलब जो खरपतवार है उसे हटा देना। और ये जो वीडिंग है इसके कुछ टाइप होते हैं, जैसे कि एक है कंप्लीट वीडिंग। कंप्लीट वीडिंग मतलब आप एक साइड से खड़े हुए और आपने पूरे एरिया को साफ कर दिया। अब मान के चलो आपके पास इतना टाइम नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो कि पूरे पूरे एरिया की वीड साफ ना करके आप वो जो जरूरी है, मतलब जनरली जो आप एग्रो forestry में लाइन लाइन प्लांटेशन करते हैं तो आपने लाइन को सीधी ले लिया, तो इस टाइप से लाइन वीडिंग कर दी। अब मान के चलो आपके पास इतना भी टाइम नहीं है, तो आप क्या करोगे, जो पेड़ है उसके आसपास ही करोगे, तो इसे हम बोलते हैं स्पॉट रिंग वीडिंग। तो इस टाइप से आपके वीडिंग के तीन टाइप हो गए, एक कंप्लीट वीडिंग है, दूसरा लाइन वीडिंग है और तीसरा है स्पॉट रिंग वीडिंग या स्पॉट वीडिंग। अब खासकर एग्रो forestry वाले जो हैं तो वो कभी-कभी इंटर रो वीडिंग भी करते हैं, मतलब दो रो के बीच में, क्योंकि जब प्लांट कुछ टाइम के बाद जब उनकी हाइट बढ़ जाती है तो प्लांट के आसपास वीड ग्रो नहीं कर पाती है, लेकिन खेत के जो अपने बीच के हिस्से है जहाँ पर ट्री के जो क्राउन है उसने अभी कवर नहीं किया है, वहाँ पर ये वीड ग्रोथ कर जाती है। तो वहाँ पर हम जब हटाते हैं तो उसे बोलते हैं इंटर रो वीडिंग। वीडिंग के साथ साथ एक और होता है कि कुछ प्लांट की अगर डेथ कर गए तो उनको हम रिप्लेस कर देते हैं। इसको क्या बोलते हैं, रिप्लेसमेंट ऑफ कैजुअलिटी को जो टर्म यूज किया जाता है उसे बोलते हैं हम बीटिंग अप। ये टर्म याद रखें, बीटिंग अप कई बार पूछा गया है कि बीटिंग अप होता क्या है, क्योंकि जो रिमेनिंग है जो टर्म है जैसे कि रीफिलिंग, तो समझ में आता है फिलिंग मतलब उसे फिल करना और री मतलब अगेन, तो रीफिलिंग मतलब जैसे कि आप इंक रिफिल कर रहे हैं, जैसे प्रिंटर में इंक रिफिल कर रहे हो, मीन्स रिफिलिंग मीन्स दोबारा भरना, तो ये थोड़ा सेंस आता है। इनफिलिंग भी वही सेंस देता है। ब्लैंकिंग और बीटिंग अप, इनका ये जो रिप्लेसमेंट ऑफ कैजुअलिटीज है इससे कोई ज़्यादा सेंस नहीं बन पाता है, इसलिए इनसे क्वेश्चन भी आते हैं और कंफ्यूज भी हो जाते हैं। तो बीटिंग अप और ब्लैंकिंग दोनों को ही याद रखना है। अब वीडिंग कर दी हमने, ये रिप्लेसमेंट कैजुअलिटी को रिप्लेस कर दिया। इसके बाद हम क्या करते हैं, सॉइल वर्किंग, मतलब मिट्टी वगैरह है, मिट्टी में कंकड़ पत्थर है उन्हें हटा देते हैं। कई बार इससे रिलेटेड और चीज़ें भी होती हैं सॉइल से, जैसे कि हार्ड पैन का फॉर्मेशन। यहाँ पर एक टर्म है, इसे भी देख लेते हैं, हार्ड पैन।
अब हार्ड पैन से रिलेटेड कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इसे समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपकी ये है सॉइल सरफेस। सॉइल सरफेस है, इसके नीचे कुछ डीप में है, सपोज 1 से 1.5 मीटर, 1 मीटर ले लो इसे। यहाँ पर क्या होगा, कुछ इस टाइप के मेटल्स हैं, यानी कि मेटलिक सॉइल होगी, या फिर जैसे कैल्शियम कार्बोनेट है, अदर चीज़ें भी होती है। तो यहाँ पर अपन मान के चलो चंबल वालों को प्रॉब्लम होती है कैल्शियम कार्बोनेट की, राजस्थान में भी काफ़ी जगह ये प्रॉब्लम है। सैलिनिटी साल्ट मिनरल्स भी होते हैं, वो भी आ जाते हैं। तो यहाँ पर ये मिनरल्स एक टाइप की हार्ड लेयर बना देते हैं। ये जो हार्ड लेयर है ये रिजल्ट देती है कि अगर यहाँ पर कोई ट्री ग्रोथ करता है तो उसकी रूट्स जो है वो इस लेयर को क्रॉस नहीं कर पाती हैं, और इसका रिजल्ट ये होता है कि इसकी ग्रोथ नहीं हो पाती और इसके एक टाइम के बाद अगर नहीं बढ़ पाया तो इसकी डेथ हो जाती है। तो ये जो नीचे हार्ड पैन फॉर्मेशन हो रहा है सॉइल के, इसे हमें रिमूव करना होता है। तो सॉइल वर्किंग में हम यही करते हैं कि जहाँ प्लांटेशन करते हैं वहाँ कई बार बड़े बड़े गड्ढे खोद देते हैं और गड्ढे इस लेवल तक जाते हैं कि वो इस हार्ड पैन को तोड़ दें। I mean अगर आपका ये सॉइल सरफेस है और हार्ड पैन जो आपका फॉर्मेशन हो रहा है वो इस लेवल पर है, तो यहाँ आप जो गड्ढे खोदोगे वो इस लेवल तक खोदोगे यहाँ तक, और यहाँ पर फिर लूज मिट्टी भर दोगे और यहाँ प्लांटेशन करोगे। तो इससे जो हार्ड पैन का इम्पैक्ट है वो प्लांटेशन पे नहीं पड़ेगा। तो यहाँ हमें सॉइल वर्किंग भी करना होता है। तो आपने पढ़ लिया रिप्लेसमेंट ऑफ कैजुअलिटीज, वीडिंग है, सॉइल वर्किंग है। इसके बाद अपना आएगा इरिगेशन, मतलब आपको देना होता है पानी। अब इरिगेशन जो है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की बात की जाए तो यूजुअली क्या करते हैं कि एक गड्ढा बना देते हैं पेड़ के आसपास, जो जहाँ पर भी आपकी प्लांटेशन लगा रखी है उसके आसपास गड्ढा किया और टैंकर लेके आया और इसमें पानी डाल दिया। ये तो डिपार्टमेंट करता है, लेकिन अगर हम बेसिकली देखा जाए जैसे एग्रीकल्चर में जो है इरिगेशन के मेथड्स हैं, क्योंकि जो क्वेश्चन है वो जंप कर जाते हैं, तो हमें यहाँ एग्रीकल्चर के जो इरिगेशन मेथड है उनकी भी स्टडी करनी होती है। जैसे एक मेथड है फ्लडिंग। फ्लडिंग आपने देख रखा है कि ये क्या करते हैं कि जो खेत होता है, बड़ा सा खेत होता है, उसमें एक साइड से पानी छोड़ देते हैं और फिर पूरे को भर देते हैं तालाब की तरह। फ्लड ले आ दिया, बाढ़ ले आ दी, ये अपना है फ्लडिंग। दूसरा है फरो। आपने गेहूं में देखा होगा, वीट की क्रॉप में, कि एक साइड करते हैं, या जो अपन आलू ग्रो करते हैं उसमें भी इसी टाइप के करते हैं फरो इरिगेशन। इन्हीं में एक मेथड आ जाता है अपना बॉर्डर स्ट्रिप, जिसमें जो बॉर्डर एरिया है, मीन्स अपना जो भी फार्म है उसमें इस टाइप के बड़े बड़े बॉर्डर बना दिए जाते हैं और बीच में एक टाइप का स्ट्रिप बना दी जाती है और सीधा उसमें पानी छोड़ दिया जाता है। जब ये एक स्ट्रिप फुल हो जाती है तब हम फिर दूसरे में छोड़ते हैं। तो इस टाइप का जो मेथड है इसे बोलते हैं बॉर्डर स्ट्रिप।
एक जो हम छोटे-छोटे जो वेजिटेबल ग्रो करते हैं, जिन्हें काछी वगैरह जो कछुआई कर रहे हैं, तो वो लोग क्या करेंगे, छोटी-छोटी क्यारियाँ बनाते हैं और इन क्यारियों मतलब एक टाइप से बेसिन बनाई छोटी-छोटी, जिसे बोलते हैं चेक बेसिन। ये क्यारियों में करके इरिगेशन देते हैं। अगर आप कभी हॉर्टिकल्चर वालों की जो ऑर्चर्ड्स हैं उनमें जाओगे तो वहाँ पर वो क्या करेंगे, जैसे सपोज ऑरेंज की प्लांटेशन है, तो ऑरेंज का अगर ये प्लांट ऑरेंज का है, दूसरा ऑरेंज का है, तीसरा ऑरेंज का है, तो इस पूरे फार्म में ये फ्लडिंग करके तो पानी बर्बाद होगा। तो ये क्या करेंगे कि जो अपनी प्लांटेशन है, केवल प्लांटेशन को इस टाइप से रिंग बनाएंगे, इसकी रिंग और इसकी रिंग, और ये रिंग एक दूसरे से लिंक कर देंगे, जिससे पानी अगर ये यहाँ देंगे तो पूरी एक लाइन में हो जाएगी। तो इसे बोलते हैं रिंग बेसिन, मतलब रिंग की एक बेसिन कर दी। हाँ, ये बात अलग है कि आज के टाइम पर हम ड्रिप इरिगेशन और स्प्रिंकलर इरिगेशन को काफ़ी यूज करते हैं, तो ये मेथड ज़्यादा यूज नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पर अपना प्लांटेशन में एक जो वर्क है उसका वाटरिंग करना भी है, जो हम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जनरली अपने बोला, जैसे टैंकर लेके गया और डाल के आ गया। अब होता क्या है कि कभी-कभी जो पेड़ होते हैं अपने, वो इनिशियल फेज में अगर डेंसिटी कम है तो उन्हें आसपास में हवा तेज चली तो वो सध नहीं पाते हैं और झुक जाते हैं। अगर वो झुक गए तो उनका जो मेन स्टेम है वो टेढ़ा हो जाएगा। तो फिर उस केस में हमें क्या करना होता है कि कुछ इस टाइप की ट्विग्स लेके गए, ब्रांच लकड़ी लेके गए और उससे से बांध दिया। इसको बोलते हैं हम स्टाकिंग, मीन्स स्टिक के बगल में लेकर के उसे साध देते हैं। स्टाकिंग को आप यहाँ भी देख सकते हो, काफ़ी यूज किया जाता है। स्टाकिंग एक कॉमन मेथड है। आपने कभी-कभी देखा होगा कि जब भी हम प्लांटेशन करते हैं इस टाइप का एक जाली का एक फ्रेमवर्क डाल देते हैं प्लांटेशन के, तो वो भी एक टाइप से स्टार्टिंग का काम कर देता है, क्योंकि प्लांट क्या है कि इस फ्रेमवर्क की वजह से चारों साइड से सपोर्ट मिलता है, तो ये कहीं ज़्यादा झुक नहीं पाता है। एक बार अगर आपको स्टैकिंग समझ में आ गया तो एक दूसरा है, वो है सिंगलिंग या री स्पेसिंग। इस पे कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि सिंगलिंग होता क्या है। मैंने इसे कोपाइस वाले मैटर पे भी बताया था, नेचुरल रीजनरेशन में। कोपाइसिंग में क्या होता है कि जैसे हमने यहाँ पर कट के यहाँ पर बहुत सारी कोपाइस निकली, अगर मैंने यहाँ सबको ग्रोथ करने दिया तो इसका रिजल्ट ये होगा कि जो नीचे से वाटर मिल रहा है वो किसी को भी प्रॉपरली नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर कोई भी प्रॉपरली ग्रोथ नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए बेटर है कि जो जिनकी ग्रोथ अभी सही नहीं हो पाई है या जो कमज़ोर है उन्हें हटा दिया जाए, जिससे थोड़ा कंपटीशन कम हो और यहाँ पर 2-3 हो जो बेटर ग्रोथ करें। और खासकर हम इसमें यही करते हैं कि स्टार्टिंग में यहाँ पर जो 15-20 की ग्रोथ हो गई है उनमें से मेजोरिटी 90% को हम रिमूव कर देते हैं और 3-4 को छोड़ देते हैं। वो भी 3-4 को इसलिए छोड़ते हैं कि अगले 2-3 साल में हम देखेंगे कि किसकी परफॉर्मेंस बेटर है, और फिर जिसकी परफॉर्मेंस बेटर होगी उसे छोड़ के बकाया इनको काट देंगे। तो क्योंकि यहाँ जो स्टेम है वो एक ही बचता है, इसलिए हम उसे बोलते हैं सिंगलिंग।
और रीस्पेसिंग क्यों कर रहे हैं, रीस्पेसिंग क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं इनके बीच में जो स्पेस है उसे दोबारा से क्रिएट किया गया। एक टर्म और आ जाता है यहाँ पर, हम मल्चिंग करते हैं। मल्चिंग का क्या मतलब है, मैं शायद पहले भी आपको सॉइल में बता चुका हूँ कि जैसे अपनी जो सॉइल सरफेस है, अगर आप इसे ओपन करोगे तो इससे जो वाटर है वो लॉस होगा, ऊपर की तरफ जा रहा होता है। दूसरा, क्लाइमेट वगैरह का भी काफ़ी इफेक्ट पड़ता है इस पर सॉइल पे। तो अगर आपके पास जैसे घास फूस पड़ी हुई है खाली पीली की, अगर आपने इसे यहाँ पर डाल दी इस टाइप से, जैसे यहाँ पर डली हुई है, तो इसका घास फूस का क्या रिजल्ट होगा, जैसे यहाँ पर पड़ी हुई है, एक तो ये सड़ेगी गलेगी, तो क्या होगा कि ऑर्गेनिक मैटर जो जनरेट करेगी वो सॉइल में जाएगा। तो इस टाइप से सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगी। दूसरा, जो वाटर का लॉस हो रहा था वो लॉस होना, यानी कि वाटर वगैरह इस टाइप के लॉस हो रहा है वो भी कम होगा। दूसरा, क्लाइमेटिक वगैरह का जो फैक्टर्स थे जैसे टेम्परेचर था, उसका जो इम्पैक्ट पड़ रहा था वो भी काफ़ी कम हो जाएगा। तो ये मल्चिंग खासकर जो फ्रॉस्ट वाली लोकेलिटीज है वहाँ ये मल्चिंग काफ़ी हेल्प करती है। यहाँ पर जो मल्चिंग दिखाई गई ये आर्टिफिशियल है, जहाँ पर हमारे पास वेजिटेशन नहीं है। तो यहाँ पर वीड ग्रोथ को चेक करने के लिए, वीड की ग्रोथ को रोकने के लिए यहाँ पर प्लास्टिक की मल्चिंग कर दी, प्लास्टिक की पन्नी डाल दी ब्लैक कलर की। इसके बाद जब हम प्लांटेशन में जा चुके होते हैं तो फाइनली में एक काम और होता है कि उसके चारों तरफ हम बॉर्डर बना देते हैं, बाउंड्री बनाते हैं। अब बाउंड्री डिपेंड करती है कि जैसे राजस्थान के आप ऐसे एरिया में जहाँ पत्थर वगैरह बहुत ज़्यादा है, तो आस पड़ोस के जो पत्थर लिए उनकी इकट्ठी करके हम स्टोन वॉल की बाउंड्री बना दी। पर्पज वही कि एक बार बाउंड्री रहेगी तो प्लांटेशन में बाहर के जो एनिमल्स हैं वो इंटर नहीं करेंगे। या दूसरा होता है लाइव फेंस। लाइव फेंस में क्या है, जैसे ओपनसिया है, कैक्टस, इस टाइप के जो प्लांटेशंस हैं, मीन्स पेड़ पौधे हैं जिनमें कटीले हैं, उन कटीले वालों को अपनी बॉर्डर लाइन पे लगा दिया जाता है, जिससे कांटों की वजह से एनिमल उसमें एरिया में इंटर नहीं करते हैं। लेकिन और भी मेथड है, इलेक्ट्रिक फेंसिंग है, जैसे कि यहाँ पर दे रखा है इलेक्ट्रिक है या बार्ब्ड वायर है। बार्ब्ड वायर आपने देखा होगा, इसमें कटीले तारों जो बोलते हैं अपन, बार्ब्ड वायर और इलेक्ट्रिक फेंसिंग। लेकिन मेन मुद्दा है कि ये जितनी भी फेंसिंग है एक केस में ये फेल हो जाती है, और वो है एलिफेंट। क्योंकि एलिफेंट क्या है कि जैसे ये स्टोन वाल है, अगर वो दिमाग खराब हो गया, उसने 2-3 बार इसमें सर मार दिया तो ये गिर जाएगी, तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तो हम बना नहीं पाते। तो ऐसे केस में क्या करते हैं कि वहाँ पर एक ट्रेंचिंग करते हैं, मीन्स एक बड़ी सी ट्रेंच खोदी, तो इस साइड में क्या है, एलिफेंट ट्रेंच को पास नहीं कर पाते, उसे क्रॉस नहीं कर पाते हैं। इसका रिजल्ट होता है कि एलिफेंट से हम बच जाते हैं। तो जो नॉर्थ ईस्ट एरिया में जो करते हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया वाले रीजन में है, तो वहाँ ट्रेंचिंग काफ़ी अच्छा खासा मेथड यूज करते हैं वो लोग।
यहाँ पर फेंसिंग वाला मुद्दा आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पर एक बेसिकली बोला जाए तो अपने जो प्रोटेक्शन मेजर्स थे वो कर लिए। अब कुछ और चीज़ें बचती हैं, जैसे कि इंसेक्ट पेस्ट है, उनको क्या किया जाए, क्योंकि वो बहुत छोटे होते हैं, बड़े लेवल पे तो आप मेंटेन कर लेते हैं, आपने क्लाइमेट से रिलेटेड इशू को सॉल्व कर लिया, वाइल्ड एनिमल डोमेस्टिक एनिमल को चेक कर लिया, लेकिन ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, इंसेक्ट पेस्ट हैं जो उड़ के आ गए, उनको क्या किया जाए। तो उनके लिए एक ही काम है, चार मेथड होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल और मैकेनिकल। इंसेक्ट पेस्ट को यही तरीका है। फिजिकल मतलब जैसे कोई कीड़ा मकोड़ा मिल गया, पकड़ करके उसे मार दिया। केमिकल मतलब 2,4-D, 2,4,5-T जैसे उनका स्प्रे कर दिया तो जो बड़े वीड घास फूस जो उगाई हुई वो मर जाती है। इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, जैसे कि आजकल टिड्डियों का प्रकोप चल रहा है, तो किसी प्लांटेशन में अगर टिड्डियों ने अटैक कर दिया टिड्डियों ने, तो आप वहाँ पर पेस्टिसाइड छिड़क दो, इंसेक्टिसाइड छिड़क दो, उन्हें ख़त्म कर दोगे। थर्ड मेथड है बायोलॉजिकल, मतलब कि जैसे हमारा ये पेड़ है, अब कोई इंसेक्ट है जो हमारे पेड़ को खाता है, तो हम एक ऐसा इंसेक्ट लेके आएंगे जो इसको खाता होगा। तो इस टाइप से इसकी जो पॉपुलेशन है उसको ये वाला इंसेक्ट मेंटेन करेगा, क्योंकि हमें ये इंसेक्ट तो हार्मफुल है नहीं, हमारे लिए था हार्मफुल ये। तो अगर इसकी पॉपुलेशन कम रहेगी तो हमारे पे जो नेट इफेक्ट रहेगा हमारी ग्रोथ पे, जो हमारी प्लांटेशन है उस पर कम रहेगा, मतलब उसका एक लेवल और नॉर्मल चलता रहेगा। जैसे मैन्युफैक्चरिंग में 10% माल बर्बाद होता है, वैसे अगर हमारा जो डैमेजेस है वो अगर 10% से नीचे है तो चल जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब डैमेज इकोनॉमिकली लॉस ना होना चाहिए, थोड़ा बहुत चल जाता है जिसे हम होल्ड कर सकते हैं, तो उसमें बायोलॉजिकली हम कंट्रोल कर लेते हैं। और चौथा है मैकेनिकल। मैकेनिकल का मतलब क्या है कि हम कुछ टाइप के जो सिल्विकल्चरल पैटर्न है उनको यूज करेंगे। फॉर एग्जांपल, अगर यहाँ पर हमारी प्लांटेशन कर रखी है, हम यहाँ पर एक काम कर सकते हैं कि यहाँ पर हमने एक टिक का लगा दिया, मतलब टिक की रो लगा दी यहाँ पर, दूसरा कोई और स्पीसीज लगा दी, तीसरी कोई और स्पीसीज लगा ली, फिर चौथी फिर अपनी टिक की आ गई। तो इस टाइप से एक मेथड हो गया कि हमने कोई इंसेक्ट है वो यहाँ से आने के बाद यहाँ नहीं आ पाएगा क्योंकि उसके बीच में 2 या 3 रो हो गई, तो एक तो स्पेसिंग बहुत ज़्यादा हो गई और इंसेक्ट के बीच में ये ऑब्स्टेकल हो गया। तो इस टाइप से बहुत सारी जो प्लांट की डिजीज है या इंसेक्ट पेस्ट है उन्हें रोकने में काफ़ी हेल्प मिल जाती है। दूसरा मैकेनिकल में क्या जाता है, जैसे कि अपन ने जब साइड किया था तो नीचे ज़मीन में वो फंजीसाइड और उसका ट्रीटमेंट दिया था, एल्ड्रिन वगैरह ट्रीटमेंट टर्माइट वगैरह प्रॉब्लम के लिए। एडवर्स वेदर के लिए तो आप क्लाइमेटिक एडेफिक फैक्टर में हम पहले पढ़ ही चुके हैं, खासकर क्लाइमेटिक फैक्टर में कि अगर मान के चलो वहाँ फ्रॉस्ट की दिक्कत है तो आप जो नर्सरी है प्लांटेशन है वहाँ रात में धुआं आग जला दोगे, तो इस टाइप का काम करते हैं। और लास्ट पार्ट होता है अपना प्लांटेशन रिकॉर्ड का। जब भी कोई प्लांटेशन वर्क किया जाता है तो जिस एरिया में किया जाता है उसका पूरा रिकॉर्ड रखा जाता है।
आपके प्लांटेशन से पहले उस एरिया की क्या हिस्ट्री है और प्लांटेशन के बाद की क्या हिस्ट्री है। तो ये पूरा इसलिए रिकॉर्ड रखा जाता है कि फ्यूचर में भी ये काम आएगा और यहाँ का जो एक्सपीरियंस है वो बहुत जगह यूजफुल होता है। तो यहाँ पर जो अपना मेंटेनेंस वाला पार्ट था ये तो हो गया खत्म। अब इस पे एक क्वेश्चन देख लेते हैं और फिर अपन चलेंगे टेंडिंग ऑपरेशन पर। यहाँ पर है removal of weed by plugging is called. अब भाई वीड को रिमूव कर रहे हो, अब प्लग ले लो या तो बखर जो होता है, प्लग जो होता है अपना हल बखर जैसे ये ले लिया, ये बोला प्लगिंग से हम वीड को रिमूव कर रहे हैं, उसे क्या बोलेंगे? तो देखो एक तो टिलिंग, टिलिंग का मतलब यही होता है जो प्लग से करते हैं। फैलोविंग, ये तो फैलोविंग उसका करते हैं। मल्चिंग का तो कोई मुद्दा ही नहीं है, मल्चिंग मतलब कुछ ऊपर डाल देना। कंटूर फार्मिंग का मुद्दा नहीं है। तो यहाँ पर जो अपना ऑप्शन है वो टिलिंग है। जो आपने देखा होगा कि जैसी बारिश का सीजन ये लगभग 1-2 मंथ हो जाएगा, खेत काफ़ी अच्छा पानी मिल जाता है, तो खेतों में काफ़ी अच्छी खासी बड़ी बड़ी घास उगाती है। तो जब हमारा क्रॉपिंग सीजन स्टार्ट होता है तो सबसे पहले हम ट्रैक्टर लेके जाते हैं और ये जो उल्टा सीधा जो उगाया खेत में उसे मिट्टी को पलट देते हैं, जिससे वो उसी में दब जाता है और वो जो वीड ग्रोथ या घास ग्रोथ जो कर रही होती है उसे कंट्रोल में ले आ लेते हैं। तो ये क्या हो गया अपना, एक टाइप से टिलिंग होती है। तो इसका आंसर जो है अपना सी जाएगा। अब यहाँ पर अपना जो अगला चैप्टर है वो आ जाएगा अपना टेंडिंग ऑपरेशन। इसको काफ़ी ध्यान से देखना है क्योंकि जैसा मैंने बोला कि 2 या 3 क्वेश्चन आपके राजस्थान ACF में इसके आने ही आने हैं और ICR में भी लगभग 20-25 क्वेश्चन आते हैं Silviculture के, तो उसमें से 1-2 तो इस पे आते ही आते हैं। अब देखेंगे टेंडिंग ऑपरेशन। तो पहला तो ये इशू है कि हम टेंडिंग करते ही क्यों हैं। जैसे आप जनरली देखते हो कि एक प्लांटेशन है, यानी कि कोई भी पेड़ है वो एक पेड़ से दूसरे पेड़ के बीच की जो डिस्टेंस है वो आपको 10 बाय 10 मीटर या 15 बाय 15 मीटर मिलती है। तो जब आपको 10 या 10 बाय 10 या 15 बाय 15 रखना ही होता है तो स्टार्टिंग में ही हम 10 बाय 10 पे प्लांटेशन करते हैं। हम पहले 1 बाय 1 मीटर पे करेंगे, इसके बाद फिर हम उन्हें काटते जाएंगे काटते जाएंगे। तो इस टाइप से काय को खाली पीली का हम बर्डन जो है जो बीच में बढ़ा रहे हैं। तो इसके पीछे कुछ रीजंस हैं। रीजंस क्या है कि अगर हमने प्लांटेशन को अगर स्टार्टिंग में ही 10 बाय 10 मीटर पर लगा दिया तो बीच में काफ़ी अच्छा खासा स्पेस बच जाता है और ये जो स्पेस है वो कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। पहला तो ये है कि जैसे राजस्थान में अगर हमने ये प्लांटेशन की तो वहाँ हवा काफ़ी तेज चलती है, हवा तेज चलेगी तो ये मिट्टी को धूल के उड़ा के ले जाएगी, तो इस टाइप से सॉइल का क्या होगा, इरोजन। दूसरा पानी, पानी बरसेगा, यहाँ पर कोई रोकने वाला नहीं होगा तो वहाँ पर क्या कर देगा, वाटर इरोजन।
तो हमारे जो खेत है वो लगभग बर्बाद हो जाएगा। तीसरा, प्लांट की बात की जाए तो अब अगर यहाँ अकेली प्लांटेशन है तो अगर यहाँ पर कोई हवा चलती है तो वो प्लांट पे ज़्यादा इम्पैक्ट देती है, सिंगल ट्री पे जो विंड है वो ज़्यादा इम्पैक्ट देती है। तो यही वजह है। इसके साथ कुछ और चीज़ें हैं, जैसे कि जब अगर ट्री ग्रोथ करेगा तो जब इसे साइड से कोई कंपटीशन नहीं होगा तो इसमें जो साइड की ब्रांचेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ करती है। अब अगर ये ब्रांच है, अगर इसने ज़्यादा ग्रोथ कर लिया तो इसको जो लोड है वो कहाँ जाएगा, नीचे। अब इसके लोड को बचाने के लिए ये प्लांट अपनी इस साइड की भी ब्रांच को बड़ा करेगा और फिर जिससे जैसे आप दोनों हाथ में एक में कुछ पकड़ लेते हो तो आप थोड़ा दूसरी साइड झुक जाते हो, बिल्कुल वैसे ही होगा कि अगर पेड़ के पास इस साइड कुछ बचाना है तो या तो पेड़ इस साइड झुकेगा या फिर इस साइड की कोई ब्रांच बड़ी करेगा और उसके बराबर इक्वल मेंटेन करेगा कैंटिलीवर की तरह। जब ये दोनों करेगा तो एनर्जी जो है वो तो पूरी ब्रांचिंग में ही चली जाएगी, तो उसका रिजल्ट ये होगा कि प्लांट की जो हाइट है वो कम हो जाती है और टेपरिंग जो रेट है, रेट ऑफ टेपरिंग मतलब जिसका जो डायमीटर है जो नीचे से ऊपर की तरफ जाने पे जो गिरता है वो ज़्यादा तेज होगा, मतलब रेट ऑफ टेपरिंग ज़्यादा होगी और प्लांट की हाइट है वो कम हो जाएगी। कई बार कभी कभी ये भी होता है कि प्लांट सीधा ग्रोथ नहीं करता है, क्योंकि जब उसके आसपास कोई कंपटीशन ही नहीं है तो उसे ऊपर जाने की कोई हेडेक ही नहीं है। तो ये वजह है, और वीड तो अपना कॉमन सी बात है। तो ये वजह है कि हमें प्लांट को स्टार्टिंग में ही उसे 1 बाई 1 मीटर या 1.5 बाई 1.5 मीटर पे ही लगाना पड़ता है। चाहे भले ही हमें जो हमारा फाइनल टारगेट है 10 बाई 10 या 15 बाई 15 मीटर का, हम उसे वहां तक लेके जाएंगे, लेकिन धीरे धीरे करके, जिससे ये इस टाइप की जो समस्या है वो खड़ी ना हो। तो अपना जो पूरा का पूरा है वो यहीं पे है। अगर हमने क्योंकि ऐसी चीज़ों को अगर मेंटेन नहीं किया तो हमारा जो टिम्बर है उसकी क्वालिटी गिर जाएगी, क्योंकि अगर वो सीधा नहीं होगा, रेट ऑफ टेपरिंग ज़्यादा होगी, हाइट कम होगी, तो हमें अगर कॉमर्शियल forestry कर रहे हैं तो प्रॉफिट कम होगा, और अगर प्रॉफिट कम हुआ तो हमारा लॉस हो गया। अब इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, जो मैं अपनी बात कर रहे थे कि एक काम करते हैं कि इनकी जो स्पेसिंग है उसे क्लोज कर दो, जैसे कि 1 बाय 1 मीटर पर लगा दो। जैसे कि ये है, ये यहाँ पर क्या दे रहा है, ड्रिप इरिगेशन पाइपलाइन लगा दिया और इन्होंने 1 बाई 1 मीटर पे प्लांटेशन लगा दी, लीनियर प्लांटेशन है। अब इससे लीनियर से क्या होगा, जैसे आज ये प्लांटेशन लगी है, आज इनके बीच का जो क्राउन है, इसका क्राउन यहाँ है, इसका यहाँ, इसका यहाँ है, आज इनके बीच में कोई कंपटीशन नहीं है, लेकिन टाइम के साथ साथ जैसे जैसे ये ग्रोथ कराएंगे इनके बीच की स्पेसिंग जब ये और बड़ा होंगे, जैसे यहाँ इस कंडीशन में पहुंचेंगे तो इनके क्राउन है जब आपस में चिपकने लगेंगे, एक दूसरे को गोथने लगेंगे, उस टाइम पे हम कुछ प्लांट्स को कट कर देंगे, जिससे इन्हें साइड से कंपटीशन मिले लेकिन लिमिटेड, यानी कि हम इनकी जो ग्रोथ है उसको लिमिट में लेके चलेंगे।
जिससे ये प्रॉपरली अपने आप को ग्रोथ करें। हम ना तो इन्हें बिल्कुल फ्री छोड़ेंगे और ना ही इन्हें बिल्कुल दर तरीके से दबाएंगे, इन्हें कंट्रोल तरीके से ग्रोथ करने देंगे। तो इस टाइप से हमें जो जिस क्वालिटी के प्रोडक्ट चाहिए थे, जिस क्वालिटी के हमें स्टेम यानी कि ट्री चाहिए थे, उस क्वालिटी के हमें मिल जाते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक ले जाने के जो तरीका है, जो मेंटेन का जो तरीका है, उसको हम बोलते हैं टेंडिंग। इस टेंडिंग में बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई है, जिसमें वीडिंग भी है, थिनिंग है, क्लीनिंग है, क्लिम्बर कटिंग है, और इसमें एक जो सबसे बड़ा पार्ट आता है ये अपना थिनिंग वाला पार्ट है। और इस चैप्टर का जो मैं बोल रहा था, जो इम्पोर्टेंट चैप्टर है, तो इसके जो बेसिकली जो क्वेश्चन आते हैं वो इस थिनिंग से ही आते हैं। अब टेंडिंग ऑपरेशन क्यों करते हैं आपको समझ में आ गया, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है वो समझ में आ गई, और टेंडिंग ऑपरेशन में क्या क्या करते हैं जो मैंने अभी बोला था, वीडिंग है, क्लीनिंग है, थिनिंग है, क्लिम्बर कटिंग है, प्रूनिंग है और इम्प्रूवमेंट फिलिंग है। ये लगभग बेसिक चीज़ है जिन्हें हम टेंडिंग ऑपरेशन के अंदर अंदर करते हैं। पहले हम एक बार इन्हें वीडिंग क्लीनिंग को सबको देख लेते हैं। तो इसमें बेसिकली जो हमें पढ़ेंगे वो थिनिंग और इम्प्रूवमेंट फिलिंग को काफ़ी अच्छा खासा पढ़ेंगे, और पहले ये छोटी छोटी चीज़ों को निपटा लेते हैं। तो पहला अपना आ जाएगा, एक तो टेंडिंग ऑपरेशन क्या होता है उसकी एक कॉमन सी डेफिनेशन है कि कोई भी ऑपरेशन जो उसके प्लांट की स्टार्टिंग की ग्रोथ से लेकर के उसकी लास्ट में जो हम हार्वेस्ट करेंगे उस तक की जो ग्रोथ वगैरह है उसको रीजनरेशन से लेकर के उसके फाइनल स्टेज तक की मैनेजमेंट करना है। तो टेंडिंग ऑपरेशन क्या होता है, उसके प्लांट के स्टेबलाइजमेंट यानी कि रीजनरेशन से लेके उसकी लास्ट की हार्वेस्टिंग स्टेज तक, उसके बीच में हम उसको जो एक इन्वायरमेंट प्रोवाइड कराएंगे, जो उसको हम मेंटेन करेंगे फाइनल स्टेज तक पहुंचते पहुंचते, तो ये ऑपरेशन को क्या बोलेंगे हम, टेंडिंग ऑपरेशन। इसकी डेफिनेशन याद रखना है, इस पर क्वेश्चन आ जाते हैं। अब इसको ऐसे देख सकते हो कि जैसे यहाँ पर कोई सॉइल है, स्टार्टिंग में आप प्लांटेशन करने वाले हो तो हम क्या करेंगे, सॉइल वर्किंग, या कोई पुरानी प्लांटेशन थी उसे आपने काटा है तो इसे काट दिया है, तो काटने के बाद ये फील्ड जो है वो तो खाली बचा, तो उसको भी सॉइल, आपको सॉइल वर्किंग करोगे, उसकी जड़ें वगैरह उन्हें उखाड़ के अलग कर दोगे। इसके बाद यहाँ पर रीजनरेशन आएगा, फिर रीजनरेशन स्टेबलाइज होगी, फिर उनका मिड एज आएगी और फिर लास्ट में हार्वेस्टिंग आएगी। तो यहाँ से लेकर के सॉइल वर्किंग से लेकर के यहाँ तक की जो एज तक जो अपन काम करते हैं, ये पूरा का पूरा आता है कि इसमें टेंडिंग ऑपरेशन में। लेकिन इसके भी कुछ इशू है। देखो कुछ ऑपरेशन होते हैं जो प्रॉपरली वर्क करते हैं और कुछ जो ऑपरेशन होते हैं उनका काम केवल वहां पर क्लीनिंग वगैरह साफ सफाई करना है। तो जो साफ सफाई का काम है जो हम यहाँ पर करेंगे, साफ सफाई का काम कुछ यहाँ पर करेंगे, जैसे रीजनरेशन फिलिंग और सॉइल वर्किंग वगैरह है, इसको हम एक नए टर्म के अंदर रख देते हैं, एक नए चैप्टर में रख देते हैं, जिसे बोलते हैं हम कल्चरल ऑपरेशन।
ओके, और रिमेनिंग जो है वो किस में आएंगे, अपने टेंडिंग ऑपरेशन में। मैं थिनिंग नहीं बोल रहा हूँ, मैं टेंडिंग बोल रहा हूँ। तो ये पूरा का पूरा जो आपको बताया जो अपना रेड है, ये आ गया अपना कल्चरल ऑपरेशन का पार्ट है ये। अब इसमें जो अपने पार्ट थे जिन्हें देख लेते हैं कि जो वीडिंग क्लीनिंग है जिन्हें हम टेंडिंग में, क्योंकि कल्चरल ऑपरेशन तो यहाँ पढ़ना नहीं, बस आपको मालूम होना चाहिए कि कल्चरल ऑपरेशन होता क्या है। कल्चरल ऑपरेशन कोई अलग बात नहीं है। जो अपना टेंडिंग की अगर एक सर्कल मान लो टेंडिंग ऑपरेशन को, तो कल्चरल ऑपरेशन उसी का एक छोटा सा पार्ट है। इसमें पहला क्या करेंगे, जैसे वीडिंग है, हम घास वगैरह जो उगाई है उसे हटाएंगे। क्यों हटाएंगे? क्योंकि घास एक तो वहाँ जो अपनी प्लांटेशन है उसको कंपटीशन देगी, दूसरा घास अक्सर मौसम के बाद सूख जाती है तो फायर वगैरह हैजार्ड ना हो जाए, ये चीज़ें दिक्कत देती हैं। दूसरा वहाँ आसपास जो इंसेक्ट पेस्ट है उनको एक घर का काम करती है ग्रास, वो उनमें दुके रहते हैं और अपनी मेन प्लांटेशन को बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं। और वीडिंग के क्या पैटर्न होंगे इन्हें हम देख चुके थे अभी पिछले चैप्टर में, जिसमें मेंटेनेंस ऑफ प्लांटेशन में। तो वीडिंग हो गई। वीडिंग के बाद दूसरा पॉइंट आता है अपना क्लीनिंग। क्लीनिंग का मतलब साफ सफाई करना। इसमें क्या करेंगे हम, कल्चरल ऑपरेशन में भी ये क्लीनिंग आ जाता है। जैसे अपने कहीं पेड़ है उसमें बहुत सारे उल्टे सीधे पेड़ होते हैं, जैसे ये है, इसे बोलते हैं हम वोल्फ ट्री, जो ऐसा पेड़ जो दूसरों का जो क्राउन है उसको कवर कर ले। इसे क्या बोलेंगे हम, इसे बोलते हैं वोल्फ ट्री। ये वोल्फ ट्री कई बार पूछा जा चुका है। वोल्फ ट्री मीन्स ऐसा पेड़ है जिसका जो क्राउन है वो एबनॉर्मल है, वो नॉर्मल नहीं है, वो एबनॉर्मल है, और वो उसका क्राउन दूसरे पेड़ों को अटैक कर देता है, दूसरे पेड़ों के क्राउन को घेर देता है। तो सीधा क्वेश्चन में है वो ये डेफिनेशन लिख रखा था इस टाइप का कि पेड़ जो दूसरों के क्राउन मीन्स जो अपने साइड के ट्रीज हैं उनके क्राउन को ऊपर से इंक्रोच कर लेता है, उसे क्या बोलते हैं, तो ऑप्शन था वोल्फ ट्री। ओके, इसके बाद कुछ ऐसे भी होंगे जहाँ प्लांटेशन कर रहा है कि आपने तो प्लांटेशन किया था ठीक था, वहाँ पर कुछ दो चार इधर उधर की स्पीसीज आ गई और वो भी ग्रो कर गई। तो इस टाइप से जो अनडिजायरेबल स्पीसीज है या इंफीरियर क्वालिटी की कोई ग्रोथ है, कोई प्रॉपरली ग्रोथ नहीं कर पा रही है, तो उसे हटा देंगे और वहाँ पर सुपीरियर क्वालिटी की हम लगा देंगे, या अनडिजायरेबल स्पीसीज है उसको भी हम वहाँ से रिमूव कर देंगे। और इस सबके पीछे पर्पज क्या है, एक तो वहाँ का जो कंपोजिशन है वो बना रहा है, दूसरा ये खाली पीली के पेड़ भी जिनकी जरूरत भी नहीं है, कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस है नहीं, ये भी वहां पर जो कंपटीशन क्रिएट कर रहे थे उसको कम किया जा सके। तो वीडिंग के बाद अपना दूसरा ऑप्शन था क्लीनिंग, वो आपको समझ में आ गया। अब थर्ड अपना आता है वो है क्लिम्बर कटिंग। देखो जंगलों में क्या होता है, कहीं भी हो क्लिम्बर उग ही जाते हैं।
ये क्लिम्बर्स के साथ जैसे पॉजिटिव और नेगेटिव है वो दोनों ही बेनिफिट है। पॉजिटिव ये है कि बहुत सारे जंगली जानवर इनकी वजह से पेड़ों पर अटैक नहीं कर पाते, पेड़ों पे चढ़ते नहीं है। लेकिन नेगेटिव क्या है कि जैसे ये ले लो, ये है ब्यूटिया परवीफ्लोरा। मैंने आपको दो बताए थे, एक था ब्यूटिया सुपरभा और दूसरा ब्यूटिया परवीफ्लोरा। ये दोनों ही हैं जो क्लिम्बर है। दोनों ही क्वेश्चन काफी आ चुके हैं, याद रखना। ब्यूटिया क्या है? ब्यूटिया, ब्यूटिया के तीन स्पीसीज है, ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, ब्यूटिया सुपरभा और ब्यूटिया परवीफ्लोरा। इसमें ये सुपरभा और परवीफ्लोरा जो है ये है क्लिम्बर, जबकि मोनोस्पर्मा नहीं है, ये क्लिम्बर नहीं है। तो यहाँ पर ये ब्यूटिया की जो दो है, ये अब इसको देखो, इसने क्या किया, अपना जो मैन प्लांट है उसे इतनी बुरी तरह से जकड़ लिया है कि अगर मैन प्लांट ग्रोथ करना चाहे तो ग्रोथ नहीं कर पाता, क्योंकि ये वहां पर उसने बिल्कुल पकड़ लेता है इसे। तो इस केस में हमें ये क्लिम्बर्स जो है उन्हें हटाना पड़ता है वहां से। तो ये क्लिम्बर कटिंग है अपना थर्ड पिलर। अगर आपको क्लिम्बर कटिंग निपट गया तो अपना एक और आता है, वो है प्रूनिंग। प्रूनिंग का मतलब क्या है, जैसे मैंने आपसे बोला था कि कोई पेड़ है, जो वहां पर पेड़ दिखाया था, कि अगर पेड़ की साइड ब्रांच अगर तेज बढ़ जाएगी तो इसको मेंटेन करने के लिए इस साइड भी ब्रांच बढ़ाएगा और उसको भी मेंटेन करेगा, तभी ये प्लांट सीधा रह पाएगा। तो पता पड़ा कि इधर एनर्जी बर्बाद हुई और उसके चक्कर में इधर एनर्जी गई, और इन दोनों की एनर्जी के चक्कर में अपना जो प्लांट की हाइट थी वो प्रॉपरली ग्रोथ नहीं कर पाएगी। तो अपना एक तो प्लांट छोटा रह जाएगा, जिससे अपनी लकड़ी भी अपन को छोटी मिलेगी। तो उसका एक अच्छा तरीका ये है कि जब ये प्लांट बढ़ रहा था और इसकी जैसी ये ब्रांच बढ़ी, एक लेवल कवर कर लिया और हमें जब समझ में आ गया, हम गए और इसे यहाँ से काट दिया। अब काट दिया तो ये ब्रांच ही गई, ब्रांच गई तो इसका मेंटेन का कोई फोर्स ही नहीं गया, तो इधर के भी फोर्स का कोई मुद्दा ही नहीं है और हम इसे भी काट देंगे। इससे अपन को दो बेनिफिट पड़ते हैं। एक जो मैं पिछले बताना भूला वो ये है कि जब ये पेड़ बढ़ता है तो ब्रांच को मेंटेन करने के लिए इस रीजन में बहुत ज़्यादा फाइबर का फॉर्मेशन होता है और यहाँ की जो लकड़ी है वो बिल्कुल ही अलग ही टाइप की हो जाती है, ज़्यादा फाइबरस होती है, फाइबर की जो गांठ है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। तो ये जब हम कटिंग वगैरह करते हैं, जब सॉविंग करते हैं, जब मशीनों में इसको लकड़ी को चीरा जाता है तो वहाँ पर भी कई बार दिक्कत देती है, क्योंकि हमें स्ट्रेट फाइबर नहीं मिल पाते हैं ब्रांच की वजह से। और अगर ब्रांच ही नहीं रहे तो यहाँ की फाइबर में इस टाइप की गांठ फॉर्मेशन नहीं होते और जो फाइबर होते हैं वो सीधे सीधे बने रहते हैं पेड़ में। तो इसे क्या बोलते हैं हम, प्रूनिंग। प्रूनिंग दोनों ही टाइप से होती है, एक नेचुरल प्रूनिंग और दूसरे आर्टिफिशियल। यहाँ जो हम कर रहे हैं वो आर्टिफिशियल है। नेचुरल प्रूनिंग में आपको जो क्लाइमेटिक फैक्टर था वहाँ पर बता चुका था।
अब प्रूनिंग देख लिया तो हम अगर टेंडिंग ऑपरेशन को बेसिकली देख लिया जाए तो हमारी जो सीडलिंग की या ट्री की वो स्टेजेज होती हैं, जैसे रिक्रूट स्टेज है, रिक्रूट स्टेज से लास्ट की पोलर ट्री स्टेज है। तो जो वीडिंग और क्लीनिंग है, खासकर देखो क्लिम्बर तो बाद में ग्रो कर पाएंगे, ऐसा नहीं कि आपने पेड़ लगा दिया, पेड़ आपका आधा मीटर का और आप क्लीनिंग करने चले गए। कहने का मतलब है कि वीडिंग की प्रॉब्लम स्टार्टिंग के फेज में काफ़ी ज़्यादा होती है। एक बार आपका पेड़ बढ़ गया तो आपको क्लीनिंग वाले वर्क थोड़ा करना होता है, वीडिंग की समस्या नहीं है क्योंकि आप ग्रासेस नीचे रह गए और ग्रासेस आप कंपटीशन में उसके सामने टिक नहीं पाती है। तो अपना इसके बाद की जो स्टेज है वहाँ पर हमारा जो मेन प्रायोरिटी है वो क्लीनिंग वर्क रहता है। और फिर एक जब ये पोल या ट्री एज पे कवर कर चुके हैं तो फिर वीडिंग और क्लीनिंग भी कोई मुद्दा बचता नहीं है क्योंकि अब पेड़ काफ़ी बढ़ चुके हैं, ग्रोथ हो चुकी है। अब हमारा जो पर्पज है वो यहाँ है थिनिंग। क्या बचेगा अपना? थिनिंग। थिनिंग का देखो टेंडिंग ऑपरेशन का एक पार्ट है थिनिंग, तो टेंडिंग और थिनिंग में कंफ्यूजन नहीं होने का। ये थिनिंग है, इसमें क्या करेंगे हम, कुछ टाइप के पेड़ है उन्हें निकालेंगे। तो यहाँ थिनिंग ऑपरेशन में पहले तो ये समझते हैं कि थिनिंग होता क्या है। जैसे यहाँ पर बोला था कि स्टार्टिंग में हमने क्लोज स्पेसिंग की, बाद में उनकी डेंसिटी बढ़ाते गए, एक लिमिट में जब एक काफ़ी ज़्यादा क्राउन इनका इकट्ठा हो जाता है तो कुछ पेड़ों को हम काट देते हैं और इस टाइप से हम इनको प्रॉपर ग्रोथ, क्योंकि इनका कंपटीशन हम कम कर देते हैं। कंपटीशन किस टाइप का, जैसे रोटी कपड़ा मकाना है वैसे इनका है, नीचे से मॉइस्चर मिल रही है, ऊपर से लाइट है, मिनरल्स है, इनका जो कंपटीशन है, अगर सब पेड़ एक साथ ज़्यादा क्लोजनेस हो जाएगी तो उसका रिजल्ट क्या होगा, एक तो क्राउन के लिए स्पेस नहीं मिलेगा, दूसरा नीचे ज़मीन के अंदर जड़ें हैं उनको ग्रोथ करने के लिए प्रॉपर स्पेस नहीं मिलेगा, तो ना तो क्राउन सही से फॉर्म हो पाएगा ना जड़ें सही से फॉर्म हो पाएंगी। दूसरा, जब फिर एक ही न्यूट्रिएंट है, सपोज एक बोरा जो फूड है उसमें से 4000 लोग खाएंगे तो उन्हें दो दो दाने ही मिलेंगे। उससे बेटर है कि अगर 4000 में से आपने 3500 निकाल दिए तो एक बोरा में 500 लोग अगर रहेंगे तो उन्हें कम से कम 200-200 ग्राम तो मिल जाएगा, कुछ 100 ग्राम 150 ग्राम जो भी मिलेगा, लेकिन कुछ तो मिल जाएगा उन्हें। तो बस वैसे ही हम इसे यहाँ पर कंपटीशन कम कर देते हैं जिससे बेटर फूड का और मिनरल्स का डिस्ट्रीब्यूशन हो सके। इसके अलावा हमारे थिनिंग के और क्या ऑब्जेक्टिव है, जैसे कि वहाँ पर कोई कमज़ोर पेड़ है तो कमज़ोर पेड़ों को भी हम हटा देते हैं, क्योंकि कमज़ोर पेड़ जो है वो कहीं ना कहीं डिजीज और इंसेक्ट पेस्ट अटैक के लिए एक टाइप से होस्ट का काम करते हैं और वो आराम से उनका सेंसिटिव होते हैं और आराम से उनका ग्रास बन जाते हैं। और एक बार उन पर अटैक कर दिया तो जो कीड़े मकोड़े हैं वो एक टाइप से घर बना लेते हैं और फिर आस पड़ोस के पेड़ों पर उस पर इम्पैक्ट डैमेज करते ही रहते हैं। तो बेटर है कि इस टाइप के जो घटिया लोग हैं इन्हें निकाल दो। दूसरा कुछ जैसे बोला अनडिजायरेबल क्रॉप उग गई, दूसरी स्पीसीज आ गई, उसे निकाल देते हैं। अगर हमें जैसे बोला कि उनकी क्राउन कंपटीशन वगैरह मेंटेन कर देते हैं जिससे उसकी प्रॉपर ग्रोथ हो पाती है, प्रॉपर उसका जो फॉर्म है वो डेवलप हो पाता है। और इसके साथ साथ दो बातें और हैं, कई बार क्या है कि प्लांटेशन की अगर डेंसिटी बहुत ज़्यादा हो तो नीचे जो सरफेस एरिया है वहाँ पर प्रॉपरली लाइट नहीं आ पाती, मतलब टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो पाता। इसका मतलब है वहाँ ह्यूमस फॉर्मेशन थोड़ा स्लो हो जाता है। तो अगर यहाँ नीचे वालों को चीज़ों को मेंटेन करना है तो हमें थोड़ा लाइट को पेनिट्रेट करना पड़ता है, इसलिए हम उसकी कैनोपी को अगर मेंटेन कर दें, थोड़ा मैनिपुलेट कर दें, थोड़ा पेड़ों को हटा दें तो नीचे तक पहुंच जाता है, जिससे ह्यूमस का जो डिकम्पोजिशन है वो थोड़ा बढ़ जाता है। और इसके साथ साथ जो आप बीच बीच में जो पेड़ निकाल रहे हैं, जैसे कि आधे पेड़ अभी निकाल लिए, 4-5 साल बाद फिर पेड़ निकाल लेंगे, तो इस टाइप के जो हम बीच बीच में पेड़ निकाल रहे हैं, इन्हें हम इंटरमीडिएट जो हमें इनकम हो रही है, तो इस टाइप से भी हमें, क्योंकि पेड़ों को बेच करके कुछ तो मिल ही जाएगा, तो एक इंटरमीडिएट इनकम हो जाती है, जिससे हमारे जो स्मॉल फार्मर है वो अपने आप को सर्वाइव कर सकते हैं। अब यहाँ पर थिनिंग से जो कुछ टाइप के बेसिक टाइप के जो क्वेश्चन है उन्हें देख लेते हैं। पहला तो क्वेश्चन है कि Forestry में थिनिंग का मतलब क्या है। थिनिंग का मतलब है कि जो कमजोर पेड़ हैं इनको निकाल दो। दूसरा, जो प्रॉपरली ग्रोथ नहीं हो पा रहा है, डिजीज इन्फेक्टेड टाइप के प्लांट है, क्योंकि अभी प्लांटेशन तो आपने कर दी थी 40 साल पहले, लेकिन अभी तक उसमें बहुत सारे कुछ तो कमजोर हो ही गए होंगे जो दूसरों से ज़्यादा बेटर नहीं होंगे, उन्हें हटा देते हैं। तो एक टाइप से अपना जो आंसर है वो आ गया डी वाला। यहाँ पर है in a tending operation in which individual of favoured species are remove. अब ये जो टेंडिंग है, सॉरी टेंडिंग ऑपरेशन में जो अपना थिनिंग है, इसमें ऐसा ही नहीं है कि केवल हम इसमें फेवरेबल को ही निकालते हैं, इसमें अनफेवरेबल मतलब इसमें अनडिजायरेबल स्पीसीज को भी निकालते हैं और डिजायरेबल को भी निकालेंगे। जब इसके आप आगे टाइप पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा कि इसमें दोनों टाइप की ही स्पीसीज को निकाला जाता है। बस मेन मुद्दा अपना जो स्पेसिंग और क्राउन को मेंटेन करना, उसे मेंटेन कर दिया। अपने टारगेटेड जो नंबर है पेड़ पर हेक्टर, जो नंबर है पेड़ के कि इतने होने चाहिए, एक बार टारगेटेड पेड़ कंप्लीट होगा तो रिमेनिंग को हम हटा देते हैं। तो यहाँ पर यही बोला है उसने कि आप डिजायरेबल जो फेवर्ड स्पीसीज है, यहाँ मतलब टेंडिंग ऑपरेशन का वो मेथड जिसमें आपकी जो डिजायर स्पीसीज है उसके भी आप रिमूव कर रहे हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, तो अपना यहाँ थिनिंग बचती है, क्योंकि रिमेनिंग का वीडिंग, क्लीनिंग और प्रूनिंग का तो अलग ही मुद्दा है। एक क्वेश्चन यहाँ पर भी था कि आप परिपक्व स्टैंड में वृक्षों की वृद्धि और स्वरूप को सुधारने के लिए कैनोपी ब्रेक में की गई कटाई को क्या बोलते हैं, मतलब ऊपर की कैनोपी में जो किया गया है चेंज, उसको क्या बोलेंगे, तो हम थिनिंग में ही करते हैं। तो आंसर इसका आएगा अपना बी वाला। यहाँ पर जो अभी आपको हो सकता थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो गया है, जब हम थिनिंग के इसके टाइप पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी।